हमीरपूर पुलिस ने किया बड़ा परदाफाश आचार संहिता के अनुपालन में चेकिंग के दोरान पुलिस ने संदिक ट्रक में लदे 40 गोरियों में से आतकुंतर अवैद कांजा बरामत करके दो अभियुक्तों को गिरफतार किया है बता दे कि पूरा मामला हमीरपूर जनपद की बिवार थाना का है जहां हमीरपूर कुलिस अधीक्षक के कुशन निर्देशन पर पूरे जनपद में माधक पदार्थों की तसकरी के खिलाफ कुलिस का अभियान जारी जहां कुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है बता दे कि मुख्विर की सूचना पर बिवार थाना के मौधा तिराहे पर पूलिस ने एक संदिक ट्रप को रोका जिसमें से 40 बोरियों में 8 कुंतर अवैद कांजा बरामत किया है पुलिस अधीक्षक कमलेश कुमार दीक्षित ने कहा है कि थाना मौधा का रहने वाला अभियुक 36 कर में रहकर काफी समय से मादत पदार्थों का यह अवैद कारुबार का बड़ा माफिया है जिसकी गहंता से जांच की जा रही है अभियुक्तों के विरुत वैधानिक कार वाही की जा रही है इसमें से दो अभियुक्त दानिश और राईश खान मौके से गिरफतार हुए और चार सीबू, फरीद, हारुन और आरिफ ये लोग इनकी गिरफतारी सेस है इस समन्द में ग्यात हुआ कि यह बैसिकली मौधा थाना च्छेतर के रहने वाले हैं और रायपूर में रहकर के इस कारोबार को अंजाम देते हैं, वहां से ये विभिन जन्पदों में भेजते हैं, बेसिकली उडीशा से ला करके फिर रायपूर लाते हैं, रायपूर से ये महोबा और आसपास पूरे बुंदेल खंक और कई प्रदेशों में ये गाजे का कारोबार करते हैं, इनके पा इस पूरे गैंग के अनावरों के लिए लगातार कोशिच जारी है